समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी gulshan yadav ने जिस तरीके से कुंडा में raja bhaiya की परेशानियों को बढ़ाया है, raja bhaiya की मुसीबतों को बढ़ाया है, कुछ ऐसा ही हाल भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी सिंधुजा मिश्रा ने भी किया है। आपको बता दें, बीजेपी के टिकट पर raja bhaiya को चुनौती देने के लिए सिंधुजा मिश्रा कुंडा के चुनावी गढ़ में उतरी और यहीं पर सिंधुजा मिश्रा के प्रचार में जेपी नड्डा भी आए। जेपी नड्डा ने बिना raja bhaiya का नाम लिए कुंडा से गुंडावाद को खत्म कर देने की बात कही। चलिए आपको बताते हैं कि आखिर ये सिंधुजा मिश्रा है कौन जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से raja bhaiya को कड़ी चुनौती दे रही हैं। सिंधुजा मिश्रा की पढ़ाई की बात करें तो वो एमए, बीएड और एलएलबी हैं। हाईकोर्ट में अधिवक्ता हैं। सिंधुजा मिश्रा ने पहली बार बसपा के समर्थन से कोऑपरेटिव बैंक का चुनाव लड़ा था। साल 2009 में ही ये हुए इस चुनाव में raja bhaiya के करीबी को हराकर सिंधुजा मिश्रा ने जीत हासिल की। साल 2009 से 2014 तक कोऑपरेटिव बैंक की वो अध्यक्ष रहीं। साल 2012 में विश्वनाथगंज विधानसभा से बसपा के टिकट पर चुनावी मैदान में उतरी, लेकिन उनको हार का सामना करना पड़ा। इसके बाद हुए उपचुनाव में भी सिंधुजा मिश्रा को तीसरे स्थान पर ही संतोष करना पड़ा। लोकसभा चुनाव 2019 में अपने पति शिव प्रकाश सेनानी के साथ वो भाजपा में शामिल हुई। सिंधुजा मिश्रा के पति शिव प्रकाश मिश्र सेनानी ने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत समाजवादी पार्टी से साल 2000 में की। raja bhaiya के रिश्तेदार अक्षय प्रताप उर्फ गोपाल के खिलाफ एमएलसी का चुनाव शिव प्रकाश मिश्र ने लड़ा था, जिसमें उन्हें हार का सामना करना पड़ा। बसपा से विधानसभा सीट कुंडा से शिव प्रकाश मिश्र ने raja bhaiya के खिलाफ चुनाव लड़ा था। raja bhaiya जीत गए, शिव प्रकाश सैनी हार गए। लगातार raja bhaiya के सामने वो खड़े होते रहे और लगातार raja bhaiya उन्हें हराते रहे। अब शिव प्रकाश मिश्र सेनानी की पत्नी सिंधुजा मिश्रा पर भारतीय जनता पार्टी ने दाव लगाकर चुनावी मैदान में उतारा है। Next9newsnation की रिपोर्ट।